तो या किया करना चाहिए फिर यहां जाने वाल हैं, यह सब कुछ हमищ विडियो में जानने वाल रहे हैं वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बता दू हमारे साध्य को सम्तिंग तीन साल हो चुके हैं और हम एक बेबी भी है इस फोटो देख रहे हैं यह हमारे बेबी का फोटो है काफी सारा एक्सपिरियंस भी है हमें चीजों के लिए क्यों कि हम लोगों ने बहुत या फिर हम कोई भी अप्डेट डालें तो इसके नोटिकिशन आपको मिलता रहे और एक भी वीडियो आपसे मिस ना हो तो चली गाइस वीडियो को शुरू करते हैं अब देखिए जैसे कि मैं आपको बता दिया टॉपिक क्या है तो देखिए ऐसा क्यों होता है वो हम थोड कि लोग को तीस दिन के होती व्लब को लोगे सयाक्रिवलर होते हैं को जीस सेन फिर के पीरिटज हमेशा के Lebanon वह जाते हैं तो उनका पहरा होता है कि उस सथ पताiden कितने महीने यह को जाएं और आई कि कभी एसा हो यापकी पीरिड में इसके पहले बढकिल ठीक थे बर STEPP sinking चरप हुई है या फिर आपने कुछ Mattation लिया है आपको बुखार वगएरा हुआ है कुछ टीर्टुमेट वगएर चला है आपको तो यह भी हो सकता है या फिर हो सकता है कि आपके बॉड़े में कमजोर याना इस महीने आपने बहुत आपको यह दिक्कत चल रही है आप यह परिशान है पीरिट की समस्य रहती है हमें से आपको तो देकि हमारे पास एक आयरोपेजिक दवाई है अगर आप उसका ट्रेटमेंट टीस दिन के लिए लेती है तो आपकी प्रिगनेंट से रुख जाएगी और आपके पीरिट की समस् चाहें वेसे कर सकती है तो इस दवाई को मगवाना चाहती है तो आपको अपना फुल आड्रस वेजना है फोन नमबर के साथ और हम इस दवाई को को प्रिट की मदद से भेज देते हैं तो उमीद है कि आप समझपाए होंगे पीरिड की समस्या है लेकिन प्रेगनेंशी टेस्ट तब भी प्यॉजिटिव रहता है तो वाइस आज लिए नेक्स टूडियो में तब तक के लिए वाइवाई लब टॉल टेक केर धन्यवाद